शुरू होते दिख रहा है बॉलिवुड में स्टार्स की क्रेडिबिलिटी मेंटेन करने का एक नया ट्रेंड अक्षे रहे जोकर के प्रमोशन से गायब शुती हासन ने भी चुना डी दे को अगेंस्ट हर फिल्म रमया वस्तावया तो क्या हमेशा दिप्लोमाटिक स्टैंज लेने वाले स्टार्स हो गए हैं ओडियंस में अपनी क्रेडिबिलिटी को लेकर ज्यादा अलर्ट वेल इसका जवाब दे रहे हैं आर्जुन रामपाल एक्सक्लिजिबली ओन जूम अक्षे और शुतिहासन ने शायद अपने अक्शन से इस बात का इंडिकेशन दिया है कि वो कौन सी फिल्म के साथ अपना नाम जोड़ना चाहेंगे लेकिन अर्जुन गोज अस्टेप अएड यानि की बात साफ है आजकल पॉलिवड स्टार्स इंडिस्ट्री में अपने रिलेशन्स मेंटेन करने से ज्यादा इंपॉटन्स इस बात को देते हैं कि उनके फैंस के बीच उनकी क्रेडिबिलिटी बरकरार रहे एक ऐसी फिल्म जिसमें खुद इंस्टार्स को ना हो बिलीव अब वो नहीं करना चाहते हैं उस फिल्म को प्रमोट इरफान ही क्यों? रिसेंटली हमने ऐसा ही देखा शृती हासन के साथ भी वेर शी आप्टेट तो अटेंड अटेंड अटेंग दी डे अगैंस्ट रमया वस्तावया मेकिं इट क्लिर वच फिल्म शी वांट तो बी असोसियेट विट अक्षे ने भी जब जोकर के प्रमोशन्स करने से किया था इनकार तब भी खबने यहीं आई that he is not happy with the way the film has turned out फिर भले ही फारा ने मीडिया में से कावा आप करने के लिए कुछ भी comments दिये हूँ मैं जिट से नहीं बात करती हूँ वो फिर मैं अपनी मर्जी से नहीं करती हूँ जीज़ इस वेरी डिफिकल दू में फिर दू फिल्म में समरू नाट सपोर्टिंगे But with Arjun including this clause in his contract, seems like he is given this thinking a more formal term लेकिन क्या धीरे धीरे सभी actors Arjun के इस नए contractual trend को फॉलो करेंगे और क्या स्टार्स के लिए ऐसा करना सही है ये कहना मुश्कल है But you can share your views about this on Twitter at Zoom TV with hash beat night Bureau Report, Zoom, Mumbai